तो हम बात करा चप्टर और इससे पहले वीडियो में बात किती बेसिक प्रॉपर्टी आप एमिन कैसे आमिन बेसिक प्रॉपर्टी शो करते हैं ठीक है तो हमने कहा था कि जो एमिन के अंदर अडिजन होता है वो निकलियो फाइक तरह भी रेक्शन करता है और बेसिक प्रॉपर्टी भी शो करता है दो टाइप के रेक्शन पर आता है ठीक है तो आज अपन उसी में बात करेंगे कैमिकल रेक्शन लेंगे एक्जाम्पल तो कॉपी पेन निकालो और नॉट करते रो कौन कौन सी रेक्शन है कैमिकल रेक्शन ठीक है अच्छे तो कि एल का इलेशन नाम से चलड़ाया वालूं कि इसके इंदर कोई एलकल ग्रूप अटेच होगा ठीक है एक्जामपल ले रहे हैं आर एनस टू एमीन इसकी रेशन होती है एलकी हलाइट से RCL तो यहाँ से H और यहाँ से CL क्या उट हो गया HCL और यह Alkyl Group यहाँ पर attach करता है R S HCL out हो रहा है यह reaction आगे और भी होती है एक R RX और attach करेगा अपने CL ले रहे है तो यहाँ से H और CL क्या लगा है बार H से अगे बाउट नेस्ट को पर गुंता अपना इसको और डबल डैसमान लेते त्राय Alkyl Amin अभी इस रेक्षन के अंदर एक और R X भी एड होता हलाग कि H इसमें नहीं है इसमें अब नहीं है लेकिन फिर भी एक इसको आर्टिपल डैसमान लेते हैं इस तरफ सिया इस तरफ बता प्लस चार्ज इस रदा मैनस चार्ज राइट तो टेट्रा Alkyl Amin शॉल्ड बन गया टेट्रा Alkyl Amin शॉल्ड राइट टेट्रा हड़ल से वहता है इनका जिसके अंदर नर्जिन होता है सेंटर के अंदर देखी लो इसका भी कुछ इस टाइब का सॉल्ड होता है टेट्राइडर्स इसके जमाट्री होती है अगर अपन यहाँ पर लेता है बेंजीन तो उसको बोलते है बेंजाइलेशन सपोज में ले रहा हूं अनिलिन और इसके अंदर एड़ करूंगा मैं सियास्ट्री आई मिठाइल आउड़ाइड यहाँ से दो आच निकलने के लिए टू एचाई चलेंगे बार और और फाइलली अडिशन के बनता है इधर थ्री मिठाइल ग्रूप अटैच होंगे आई माइनस इधर फिलस किलिए विकॉज यहाँ पर आपके तीन तीनो आर अटाच होगे और तीन आर और लग से तो यहाँ पर तीन मिठाइल ग्रूप आएंगे ठीक है और थड़ वाला इधर इसमें एड़ रहा है तो टू एच आहीं बार से लगए तो यह इस टाइप का जो कंपाउंड है यह इसको बोलते है बेंजाएलेशन बेंजाएलेशन के रपन अअ हलायड एड़ कर रहा है इस अधिस अधिस अधिसड़ इसके फांदर नाउड कर जाबाट इसके नाम क्या थाइल बेंजीन आउडाइड ठीक है नौट दिस नेक्स्ट रियक्शन है आपके एसाइलेशन हो गया चला तो जब में रफ करना होता है तब उससे पहले आप वीडियो पाउस करें और उसको उतार लें सेकेंड है आपके एसाइलेशन मेंस कोई ओयल क्लॉराइड कंपाउंड है इस में अटा चोगा इस ग्रूप के अंदर यह होता है पोजिटिव वाला पार्ट यह होता है नेगिटिव वाला पार्ट विकोज ऑक्षिशन इज हाई एक नेगिटिव इट ट्रेक्ट अलब दो कारवन ठीक है यह ज्यादा नेटिव तो यह कावन की लिक्ट्रा अट्रेट करता अपके तरफ और इस पर आता मेंस चाहिए प्लस चार्ज ठीक है अभी नहीं है अट्रेट करेगा तब की बात है तो जब यह रियक्शन करते हैं कि मिफनल क्लॉराइड ठीक है तो यहां पर यहां से एक एच और एक सियल क्या हूट हो गया है एच सियल और क्या बन रहा है सी एस त्री एन एच सी यो सी एस त्री आशी टेपाट बनें गया है है ठीक है मिफायल इथेनमाइड क्या नाम है इसका मिफायल इथेनमाइड यह आशी रवाइड वी कैंशे ठीक है अच्छा एक और पॉइंट यह रेक्शन लोड टेंपरिचर पर होती है करेवन 0-5 डिग्री सेल्सियस और बेसिक मिडिम आच चाहिए बेसिक मेंस वीक बेस्ट इसकी पियाच वैली होती है करेवन 9-10 क्यास पास की पियाच वैली वाला बेस होना चीए तो इन दिस राइज वी कन टेक प्रीडिन कौन सा प्रीडियन इसकी पिद्स में रेक्शन होती है राइट अगर अपन बेंजीन लेते हैं आपर अनलेन युए अस्त्री को सियर ठीयर कै या वान एगा या से आच वा चल ए चल आउत एनच सी ओ शी एस तरी टिक है मिथाइल बैंजेनेमाइड क्या बन गई यह मिथाइल इस बैंजेनेमाइड नौट डाउन दिस अब इस रेक्षन में होता क्या है मैंकेनेजमें सब कैसे यह काम करती है इस एक्षन के अंदर जो अलकिलेमिन के जो नाड़िजन होता है वो एक तरका निकलियोफाई की तरह काम कर रहा है क्योंकि अपने एलेक्ट्रॉन देगा अब इसके अंदर कौन सा पार्ट पोजिटिव है इसको ऐसे लिख रहा हूं है यह जो ऑक्षिंघन एज़ जयदा नेडिव होता है तो यह तो यह एलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएंगे तो इतरी के आएगा प्लस चार्ज यह प्लस चार्ज यहाँ आ गया और यहाँ पर क्या गया तो यह जो नार्जन होता है यह अपने लेक्ट्रॉन यहाँ पर डालता है तो N और C आपस में जोड़ रहे है राइट क्या बनेगा अब जैसे एन यहाँ से अटेश्मेंट किया एन आपस को एलेक्ट्रॉन दिया तो N पर क्या आएगा क्योंकि आपने लेक्ट्रोन दिया है इसको ठीक है अब ऐसी कर्डिशन में नार्जन किया इस्टिबल नहीं है तो इसको अलेक्ट्रोन चाहिए तो यह से एस लेता है और एज को आउट करता है यहां से बहार निकलता है यहां पर ए निकल रहा है इप मेंस यह एक तरफी इस पोफ़ड़ रहा है एकले है यहां पर कार्बन के अंदर है यह लिए भी अच्छा लिपिन रूप है तो यह अफ तो यह भी अपनि लेक्ट्र жизни लेकर यहाँ से भागता है तो आशके निकले से क्या हुआ कि नार्यजन के उपर वो निट्रल हो गया इसको अलुकर मल गय के और कार्बन के पास इलेक्ट्रन कम पड़ गए तो यहां पर क्या आता है प्लस चाल्ज ठीक इसके निकलन से इस पर आता है पुलस चाल्ज है अब यह पुलस चाल्ज वाला कावन इस्ट अनिस्टेवल है तो उसको सटिस्फार करने के लिए यह जो इलक्ट्रॉन थे आपस कहा आता है एक टिबल बॉन्ड बनता आपस तो अपना जो मेन प्रड़क्ट हो बन गया कि अ कि लिए समझ गए एलकिल एमाइड एलकिल एमाइड नॉट को डावट यह पुरा इसका मेकनीज में है हो गया है कि ट्रप कर दें चलो नेक्स्ट पॉइंट है कि रियक्शन यह किस प्रेंस में होती है बेस में आची और टैंपूरिचर लोग आची इंपॉर्टन पॉइंट अब इसके दर भी एक खास बात खास बात और थी कि जो ऐसा रेशन होता है यह थी डिग्री एलकी लामन के लिए काम करने को इसमें एच नहीं होते है ठीक है तो यह भी पॉइंट लिख लेना ना नॉट लगा रो लिख लो ए ऐसाइलेशन केंन नॉट टेक प्लेस एन थी डिग्री एमें ठीक है अब क्यों विकाज आप अपसेंट अफ एच उसमें एच नहीं होते है इसलिए रियक्शन पॉसिबल नहीं है क्लियर नॉट कर लो इसका वड़ावट लिख लो आगे विकाज आप अपसेंट अफ एच विकाज आफ एपसेंट आफ एच ठीक है रफ कर दू चलो नेक्स्ट पॉइंट है आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट रियक्शन है हेंस्बग रिजेंट के साथ ने रियक्शन रियक्शन विद हेंस्बग रियेजेंट यह क्या होता है बैंजीन सल्फो निल क्लोराइड क्या बोलता है बैंजीन सल्फो निल क्लोराइड को अपन बोलता है हेंस्बग रियेजेंट ठीक है इसके रियक्शन होती है आमीन के साथ मैं सब्सक्राइपन ले रहे हैं मिथे आ इस की एक्षिन हो रही है कि सियल एसो टू और यह आगे आपकी बैंजन तो यहां से एच और यहां से सियल क्या उट हो गया है एचियल और एक अडिशन कंपार मन रहा है सिस्ट्री कि ए एन एच है एसो टू और यह बैंजन डूए यह बैंजन अ मिताइल शाओ यह बैंजन सुलफ अन स्थय्लेशऽ यहां बैंजन शुल फोन मट रहले टेचे बैंजन स्थ давно आँ तरफटा एव ऍद डू और यॉस्ट है एव बैंजन स wrapping पूल ज्ल फोन माईड़ साइल बेंजीन सेलफोन एमाइड ठीक है नोट क्रॉसको इंपरेंट रेक्शन हो गया नेक्स्ट आपके कार्विल एमिन टेस्ट फॉर्थ वाली बहुत इंपरेंट है कार्विल एमिन टेस्ट इसको आई शो शाइने टेस्ट भी कहते हैं विकोज इसके अंदर एक भ़हतीं बद्वू आती दोधी एक कंपॉण्ड बंता इसिको आई शायनेट टेस्ट कहता है विकोज इसमें जो कंपॉण्ड बन रहा वह कहांज शार अई ससा इस इसाने बन रहा है ठीक है तो जो हता कि है इसक्षिण यंदर जब एकिल्यके कि रियक्शन गरता है विद क्लोरोफॉर्म सी यह सी अलत्री इंद बेशिक मेडियम ठीक है या तीन सेल तो यहां पर तीन केवां चाहेंगे कुल मुला के तीन के सियल भार निकल रहे है ठीक है अपना में प्रट्ट क्या है एलकिल आई शाइनाइड सिस् 얼ए आ'RE眅 एनसी अर शिन होता है साइनाइड आर एनसी होता है साइनाइड ठेक है तो अब पिछ्चह के बचा कि यहां से आर ऐन और सी बन गया पिछे के यहांपर 3H औरinkपधर 3 system है तोटल सिक्स एच और तीन ऑक्षिन याने कि तीन वाटर के मालेक्यूल बाहर चले गए तो इसकी बहुत ही बद्भूबदार इसमेल होती है बैड इसमेल और यह शिरफ फर्स्ट डिग्री एमिन ही देते हैं इस टेस्ट गियूज ऑनली कि वन डिग्री एमिन को अलग करने के लिए बहुत ही अच्छा टेस्ट है क्यों पूशन पूस था टेस्ट तो इस गपीट यह परी रेक्शन्स पता हों चिए कि में होती है ख्लोरोफार्म से रेक्शन होती है अमेन की रफ करते हैं चलो नौट करके नौट करें के लिए पॉस्ट करें और वीडियो को ठीक है ओके कि नेक्स्ट है आपके कि नाइट्रोस एसिड के साथ रेक्शन इट्सफाइप कि रियक्शन विद्ट अले के नाइट्रोस एसिड एाच नो टू बोलता है नाइट्रोस इट्ट क्या होता है चनुट टू थिक्ण फ्रैस हो आँचे है कि कैसा वहांचिए एकदम फ्रेस इसाने की दस दिन पहले का बढ़ा है नौ काम बनेगा नहीं ठीक है तो एलकील एमिन जब रियक्शन करते हैं विद नाइट्रस एसीड एचन ओर टू तो यह बनेगा इसको फ्रेस्ट रखने के लिए शोडियम नाइट्राइट एन नो टू और एक्षील का मिक्शन लेते हैं तो इनकी रियक्शन होती जब यह बनता है एक एंदेख्ण को यह बनता रहे गए तो अब यह फ्रेस्ट बनाने के लिए अपनको यह कमपाॉंड लेन लामेन तो एलकॉल बनेगा क्या बनेगा एलकॉल और कि इसको इसे लिख लो तो यहां से आर और यह वैच यह इसका इस्ट्रक्चर है अब यहां से आर और यहां से आर और यहां से एस्ट्रो वाटर आउट हो गया ठीक है तो यह इंपॉर्टेंट रिएक्शन नॉट कुछ को वट वट हो गया अब के रफ कर दें अच्छा इससे पहले एक और चीजिए नॉट लिखो सारे अलकील अमीन इरेक्शन नहीं देता है अलकॉल बनता है लेकिन एक्सेप्ट केस है मिथाइल अमीन अलकॉल नहीं देता है सियास्त्री अनस्ट्व अगर यह लते हैं अचा नॉट्व और अचा नॉट्व दो नाइट्रोस अचिड के कंपाउंड आएंगे और यह बनता है नाइट्रो मिथेन अनॉट्व और सियास्त्री यह एक्सेप्ट केस है इट इस एक्सपरिमेंटली फाउंड कि मिथेन अमीन है वह कभी नट्री साथ ने अलकॉल नहीं बनाता है यह मिथेनॉल नहीं बनाता है ठीक है कि अब यहां पर यह नाइट्रो मिथाइल बनता है फिर एंट्व गैस बाहर निकलती है पिछे बचे वाटर के मॉलिक्वल्स एंट्व चला गया बाहर पिछे टू और टू फॉर और टू अना टोटल टू वाटर के मॉलिक्वल्स बाहर निकल रहे हैं कि नॉट्व इसको इंपोर्टन्ट रियक्षेन है और गया रफ करदें अ उसके बाद भौत इंपोर्टन्ट टेस्ट है अ लिबर्वान नाइट्रो सो टेस्ट कि इसी के अंदर यह टॉपीक ही चल रहा है रियक्षण नाइट्रस असिट्स ही हो रही है लिबर्मान नाइट्रोसो टेस्ट ठीक है तो यह जो टेस्ट है यह तीनों हमीन है फर्स्ट डिगरी, सेकेंड डिगरी, थी डिगरी इन तीनों में चैप्रेशन करने के लिए काम में आता है ठीक है इसके अंदर नाइट्रोसो मिन्स HNO2 हमें इसका मनाता है इस्टुचर, एंदर बांड ओ, H हलका सा एश्टिक मेडियम होता है एश्टिक मेडियम में जब रिएक्शन होती है तो यहां से यह एश्ट पलस इस ऑक्षिन पर अटाक करता है ठीक है, तो क्या बनेगा एश, हो, हेनलबबबन ओ और यहां पर है अगीह ज़ुकnam है इसनिते अरी सबस्ट्रक्ट स्टुचरों इसकी तरफ से और वाज्टे वालीक्वल्क लेक्वल्क लू इसको बोलता है नाइट्रोसो क्या बोलता है इसको नाइट्रोसो ठीक है तो इसमें एमीन से रेक्शन करता है तो वो कौन करता है नाइट्रोसो ग्रूप करता है ठीक है तो इसमें लेक्टा में फर्स्ट डिग्री आमीन आरनेस्टू इधर आर्टू एनच इधर आर्ट्री और चुंट तो फर्स्ट इग्री आमेन यह फर्स्ट इग्री एक रिसेक्ट डिग्री इस थर्ड डिग्री प्राइमरे सब्सक्राइब टर्शरी यह नाइट्रस आश्र के साथ अटेच होकर है अच अनोर्टू कि फिलाल तो एक कंपाउंड मनेगा एडिशन कंपाउंड कि इस एन से यह होगा अटेच और यहां से वाटर मॉलकूल्स भाने के लिएगा एच और टू ओ यह कुछ कंपाउंड मनता है इस टाइप का ठीक है और इस तर क्या मनेगा यहां से वाटर मॉलकूल निकलता है एस टू ओ ठीक है तो इधर यह बनता ही वाला आर टू एंडल बॉन्ट एंड ओ क्लियर और इस तरफ यह रेक्शन होती नहीं बिकॉज यहां पर क्या नहीं है नाइट्रोजन नहीं है इसलिए रेक्शन होगी नहीं तो एक तो आपने अलग करते हैं आपर थी डिग्री अलकिल एमिन है वह नाइट्रोज एक्षिन करेगा नहीं विकॉज आप देशन टॉफ एच टिकर बट d डिग्री करना अब इन वैलक करना इंकी रिएक्शन होती है फिनॉल और कंसेंट्रेट सल्फिरिक एसेड की पज़ेंस में है फिनॉल प्लस कंसेंट्रेट सल्फिरिक एसेड जैसे आप मिलाते हो तो यह देता है आपका रैड कलर कैसा रैड कलर बनता है और बनता है ग्रेन कलर तो रैड पीटी और ग्रेन पीटी बनने से अपन इनको आइड़िफाई कर सकते हैं तो यह तीनों को अलग करने के लिए लिबरमान नाइट्रो सो टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है फड़ा वड़े स्कुर्णाट को लो प्रतिकों निया वेकर में पूछते हैं हो इस थालो नेक्स्ट तो यह सर्यापकी तो आपके एल्केल एमिन की रियाक्शन और कुछ अपने अली लाम्न भी देख ली ठीक है अब एलि लाम्न की कुछ इस्पेशल रियाक्शन रिंग की रेक्शन कि हो गया पूरा सरह रफ करदा इसको अ कि रियाक्षिन और अफ अनेलियन तो अनेलियन की रियाक्षिन से पहले कुछ पॉइंट है कि अनेलियन होता है वह रिंग के उपर और पैरा पोजिश्ट में एलेक्टोर रंशिटी शो करता है इससे वहाँ पर अनेलियन तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर तब क्या बनता है एक आयन बनता है पॉजिटीव ठीक है अना दे नेक्स्ट पॉइंट यह जो इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे यह वाला कहां आएगा पहरा पर तो यह इसके सकेंड इस्टिश्र बनेगा ठीक है फिर यह जो इलेक्ट्रॉन से यहां पर आएंगे तो यह कहां आएगा इस पोजिशन पर और और तो पर इस थर्ड कंडिशन किलर और नेक्स्ट में फाइनली क्या होगा यह जो इलेक्ट्रॉन से यहां पर आएंगे और यह वापस एलेक्ट्रॉन का आएंगे इस एन के ऊपर ठीक है यह लॉन पर आपस आए इसको पर तो यह इसका फिप्त स्ट्रक्चर है अनिलीन का तो ऐसे एक फाइफ रेजुनेंस सो करता है अनिलीन इस सारे प्यक्टिस करने आज चीक है तो इन सब खनेशें के अंदर और और परपर इलेक्ट्रों ते शोगर रहे है इस मिंस एटमेंस इस अनिलीने वह और पर परपर इलेक्ट्रॉफयाइ अटेक करवाता है क्लियर रफ कर दें तो इसके अंदर रेक्शन फर्स्ट है आपके फर्स्ट रेक्शन नाइट्रेशन नाइट्रेशन मेंस एडिशन आफ नाइट्रो नाइट्रोनिम आयन एचैनो ट्री रियाट करता है इस पूस्टो आफ एसे फ़र्सट पर इसके आपके कांसंट्रेट यहां पर कंसंट्रेट स्फिर्ग असिड नाइट्रीक आशिड में से नाइट्रोनिम आएन इन्फरमेशन करता है जो एक निक जब एक इलेक्ट्रोफाइग की तरह काम करता है और वो बैंजर रिंग के और फ़ोर पैड़ा करता है ठीक है कैसी पहले ब्रक्षान आरकी है इस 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 सलफिरिक आशिड यहां साइड में लेख रहा हूं है इस इस सलफिरिक आशिड और तो यह अपना है जूज देता है है यह जबलस इटि नार्ट्रिक आशिड अचट्री फॉर्ट यह है ज़िया सप्लस अटैक करता है इस ओक्षण के ऊपर राइट तो क्या बनता है है एक कमोन बनता है राइट अब जैसे ही है आज बनता है इदर नच्तों है बाइट नुख जा था में है इसा सवर डाइक है त्ट्रेफिश समय और अब हम करेगा ठizes यह इसं रफ में उतार लोग यह कैसे नाइटरों बनता है इसमें अना काफी बच्छों की में मैंने एक आनो 3- तो कहां से इलेक्ट्रों है बन गया तो यह से बनता है ठीक है नौट करो इसको अच्छा तो यहां पर जब यह ना नाइट्रो ग्रूप नाइट्रो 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 और तो अर्थो नाइट्रो कमपॉंड बनता है अनिलीन और एक बनता आपके पैरा वाला दिसप्रा और तो यह बंता आपके सिरफ टू परसंट यह बनता आपके फॉर्टी टूपरसंट तो वाप्कियों अला कम बढ़ यह खाँ गया है तो यह एसा क्यूंग होता है यहां पर सिरफ फॉर्टी वन परसंट के बनता यह डायक्ट नैट्रेशन है एक 288 degree Kelvin पर it is direct nitrogen अगर आप डाइरेक्ट रेक्शन कराते हो तो आपको और तो और परा के अंदर ये रेशियो मिलेगा 2 और 41 तो बाकी वाला किया है होजा किया इस action के अंदर इस reaction के अंदर इस शल्फ फ्रिक रेक्शन से एच प्लस आयन होता है हो एच प्लस आयन इस अनवीन से रियक्शन करके एक अनलीनम आयन मन जाता है क्या बनता है अनलीणम आयन इस अनलीनम आयल राइट अच्छा पहले यह था यह जो नाटिजन गुरुपत हा यह अपने लॉन पिर करींग को दे रहा था में अब त्सक्राट कोणी कई जैसे अनेलिनम बनता में अब यह इलेक्ट्रोन लेगा यह कोना है मैंश अभी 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 एका यह प्लस आर था प्लस एंग और या प्लस आर पहाँ एकी बात है तो रहती और और्थो पर कम रहती इंडिस केस यहां पर रहेगा आपका प्लस चार्ज प्लस प्लस पार्ट ऑर थोले स mail पेन पर आरा किसे पर मेता पर इलेक्ट्रों ञेकी डी ठीकी म अही रहेगी एक एन इस डू मैटा वाला यह बनता आपके 47 परसेंट राइट तो यह तीनों का मिक्षर मिल रहा है अगर आप डायरेट करोगे नाय नाय ट्रोनियम का अडिशन तो फिर यह तीनों का मिक्षर मिलेगा तो अपने को सिर्फ यह चाहिए पैरा और और तो वाला पैरा चाहिए में तो है तो इसका इन डायरेक्ट नायटेशन करते हैं तो साइड में लिख लो एक पॉइंट यह वाला यहां कहीं खौप्च में लिख रहा हूं मैं लिख लो आप भी ठीक है वैन वी यूज डायरेक्ट नायट्रेशन यह बडेन दे लिख एक लिखंटरा दिनि लिख दर को पुश्च नायरेक्ट घरेबार डायर्खरस। नायरेक्ट नायरेक्ट यह अ व मेटा परडक्ट मेटा परडक्ट लाइए अन्हों एक यानि आपको तीनों मिल रहे है और था मिल रहा है पेरा ही मेटा मिल रहा है इसलिए आपको इन्डिरेक्ट नाइट्रिशन गराना पड़ेगा कि रफ कर दू आच्छा आपके कि यह रफ कर रहा हो पुरा हो गया चलो को गेट पर पर रफ कर रुष्ट रफ सुष्ट चलो जाच्छी रफ कर रफ था र्फ राच्छ पर च्छ्रीड पर राच्छ प्र पर था कर रफ दू च्छांग्टेश आपके कि रफ खिताट्रिशन गराना प्रफ च्रीट विड्य। Acetic Anhydride, Acetic Anhydride, ठीक है, अच्छा, तो अब जब आप Aniline की रियक्षिन, फर्स्ट कराते हो, Acetic Anhydride से, C-H3-Co-O, C-H3-Co-O, it's Acetic Anhydride, in the presence of any base, we can take protein also, protein, ठीक है, कोई हलका सा बेसिक ले लिया, विक बेस और Acetic Anhydride की बज़िस पर एक्षिन कराना है, क्या होगा, तो यहाँ से H और यहाँ से C-H3-Co-H, क्या आउट हो गया, Acetic Acid आउट हो गया, और एक addition compound मिल रहा है, यह बिलकुल यहाँ पर attach होता है, ठीक है, यह एक addition compound मिलता है, राइट, अब यह जो addition compound है, यह वापस reaction करता है, nitric acid, HNO3, sulfuric acid है, water के molecule selection करता है, यहाँ से C-H3-Co-H, क्या आउट होगे, C-H3-Co-H, ठीक है, और यह H वापस खागया, यहाँ पर आगया, तो क्या बन गया, अनिलीन, और यहाँ से nitro group आएगा, पहाँ पर टक करेगा, एक बार तो पर और और यह बार करेगा आपके, meta पर, sorry, para पर, it's a para nitro aniline, and it is ortho nitro aniline, ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको 80 और 20 का ratio मिलेगा, और आपको para product मिलेगा, तो यहाँ पर हुआ क्या, कि जो यह acetic anhydride है, यह aniline का protection कर रहा है, एक तर से protective group है यह, ठीक है, लिख लोगे हाँ पर, here, acetic anhydride, protect, to, aniline, amine group, ठीक है, ठीक है, यह amine group पचा रहा है, सेव कर रहा है, ठीक है, कोई लेक्ष्म पार्टिस्पेट नहीं है, बीस में एक बंडरा इंटिमिडेट और अपस निकल जा रहा है, तो यह protective group कि तरह काम कर रहा है, यह, here, acetic anhydride, protect, I mean group, and called protective group, ठीक है, तो ऐसे जो compound होता है, जो की reaction में, बीच में, as a interviewed काम करता है, और किसी group को protect करता है, तुमको बोलता है, protective group, ठीक है, यह भी important definition है, protective group क्या होता है, ठीक है, तो इसको production दिया, और आपस, main product मिल गया, और अपना आपस ग्रूप आ गया, clear, तो रफ कर दाएं, इसको, हो गया, right, next reaction है, आपके शलफोनेशन, reaction, second है, शलफोनेशन, अनलेशन की reaction होती है, शलफोनेशन की presence में, concentrate, शलफोनेशन, इसके दो molecule आते हैं, और एक molecule दूसरे molecule में से, शलफोनेशन आयन निकालता है, ठीक है, शलफोनेशन, आपको, और्थो और पैरा पर, सलफोनेशन ग्रूप है, अटेक करता है, ठीक है, इस इस पैरा सलफोनेशन अनलेशन, इट्स और्थो सलफोनेशन अनलेशन, आपके, यह 473 degree Kelvin temperature पर होती है, हाई temperature है, और इसमें एक molecule दूसरे molecule में से, शलफोनेशन आयन, एक तरका इलेक्ट्रोफाइज रेट करता है, ऐसा नहीं कि यहाँ से, एक मलेक्ट्रोफाइज अनलेशन, एक मलेक्ट्रोफाइज बनाता है, ठीक है, यह एक इलेक्ट्रोफाइ है, राइट, नेक्स्ट है आपकी थर्ड रेक्शन हेलोजिनेशन, आपके, हो गया, चला, इसमें क्या होता है, कि अनिलिन रेक्शन करता है, ब्रोमीन से, और यह ब्रोमीन तीनो पोजिशन पर, तीनो मतलब यह और थो और एक पहरावाली, तीनो पे अटाइक करता, तीनो से हाच बाहर निकलता, यहाँ से भी हाच, इदर से भी हाच, तो क्या चलगए बाहर, एच बी आर, और अपना प्रट मन रहा है, आने जाएगे, तो, वर्न तू इधर ब्यार है, इस्तर ब्यार इधर ब्यार, ठीक है, तो 1, 2, 2, 3 और 4 और 5 और 6, ठीक है, 246 ट्राइब ब्रोमो एनिलेन, ठीक है, यह लोग अधर का होता है, एक ऐसा होता है, लाइट, येलो फिपीटी होता है, ठीक है, बहाज क्या निकल रहा है, तीन मॉलेक्वल, एच बी आर के, राइट, तो इंपोर्टन रियक्शन है, यह रियक्शन, इसके अंदर ब्रोमीन एड़ हो रहा है, और थो और पैरा पोजिशन के पर, ठीक है, है, इसमें एक और छीज़ है, इसके अंदर येल बी आर थी अतर इपन काम में लेता है, करता है यह जो यह अलुड की तरह काम करता है इस में इलेक्ट्रा इपिशन है यह इसे स्को इलेक्ट्रोंड डिशन मनाता है यह इसको इलेक्ट्रिफाइग के त्यार करता है राइट लेशाट यह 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 एल इसको इलेक्टोन अफिशन गठता और यह एलेक्टोन अफिशन अपने कर ली आपने इसके नेस्ट वीडियो के आपने बात करेंगे इसके सॉल्ट ठीक है डाइजनम शॉल्ट ठीक है यहां तक टॉपिक एंडलता है अपना है अमिन्स का थैंक्यू हरा कुड़ दे